कन्याकुमारी से कश्मीर तक की Bharat Jodo Yatra की कामयाबी ने कांग्रेस को बीजेपी के सामने बड़ी चुनौती के रूप में खड़ा कर दिया है। Rahul Gandhi के नेतृत्व में निकली यात्रा ने 4000 किलोमीटर पैदल चलते हुए 14 राज्यों का सफर तय किया। यात्रा श्रीनगर में 30 जनवरी को समाप्त हुई थी। अब Rahul Gandhi ने Bharat Jodo Yatra 2.0 की योजना पर काम करना शुरू कर दिया है। तो यात्रा पार्ट टू में क्या होगा खास, देखते हैं ये रिपोर्ट। कन्याकुमारी से कश्मीर तक निकाली गई Bharat Jodo Yatra की सफलता से उत्साहित पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष Rahul Gandhi ने अगली यात्रा के प्लान पर काम शुरू कर दिया है। इसे Bharat Jodo Yatra 2.0 कहा जा रहा है। इस बार यात्रा पूरब से पश्चिम तक निकाली जाएगी। Bharat Jodo Yatra के पहले सीजन की तरह इसमें भी महात्मा गांधी से कनेक्शन जोड़ने का प्लान है। कहा जा रहा है कि ये यात्रा अरुणाचल प्रदेश के परशुराम कुंड से शुरू होकर गुजरात के पोरबंदर पर खत्म होगी। पौराणिक ग्रंथों के अनुसार परशुराम कुंड भगवान परशुराम से जुड़ा है, जिन्हें भगवान विष्णु का छठा अवतार माना जाता है। वहीं पोरबंदर महात्मा गांधी का जन्मस्थल है। रायपुर में 24 से 26 फरवरी तक होने वाले कांग्रेस के राष्ट्रीय अधिवेशन के बाद राहुल इस यात्रा की योजना को अंतिम रूप दे सकते हैं। राजनीतिक हलकों में माना जा रहा है कि Bharat Jodo Yatra से कांग्रेस को खासा फायदा हुआ है। Rahul Gandhi की छवि भी यात्रा के बाद काफी मजबूत हुई है। ऐसे में पार्टी 2024 के मध्य में होने वाले लोकसभा चुनाव तक इस माहौल को बनाए रखना चाहती है। इसी कड़ी में कांग्रेस ने 26 जनवरी से पूरे देश में हाथ से हाथ जोड़ो अभियान शुरू किया है, जो 26 मार्च तक चलेगा। इसके बाद ही Bharat Jodo Yatra का दूसरा चरण शुरू किया जाएगा। आपको बता दें कि Bharat Jodo Yatra के पहले चरण में Rahul Gandhi की अगुवाई में 14 राज्यों की दक्षिण से उत्तर तक यात्रा के जरिए कांग्रेस ने तीन सौ बहत्तर लोकसभा सीटों पर फोकस किया था। Bharat Jodo Yatra के जरिए Rahul Gandhi की नई इमेज तैयार हुई है। करीब पांच महीने बाद राहुल जनता से जुड़े गंभीर नेता के तौर पर सामने आए हैं और राहुल के इसी इमेज के सहारे कांग्रेस 2024 में बड़ा कमाल कर सकती है। dblive ki report.